हाँ भाई नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और खुशामदीद। Very very welcome to all of the session. This is master DJ Harsh Priyam जो कि आपके सामने है लाइव, और आज बात करने वाले हैं सबसे बेहतरीन एग्जामिनेशंस, Olympiad एग्जामिनेशंस की, जिसको एक बच्चे को प्रिपेयर करना चाहिए, चाहे वो टेंथ में हो, इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, बिकॉज इन एग्जामिनेशन से आगे चलकर आपको आईआईटी ही नहीं बल्कि आईआईटी जैसे और दूसरे विभिन्न एग्जामिनेशंस में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। बिकॉज जब आप इन Olympiad एग्जामिनेशंस को निकालते हैं तो उससे आपको जो एक्सपर्टाइज मिलती है, जो कॉन्फिडेंस मिलता है और जो नॉलेज मिलता है, ये तीनों ही आपके बहुत ही ज़्यादा काम आता है। तो चलिए आज बात करते हैं पूरे डिटेल में कि ऐसे कौन-कौन से Olympiad एग्जामिनेशंस हैं जिसको आपको सही में ध्यान देना चाहिए, जिसके मद्देनज़र आप अपने आने वाले कल को बहुत बढ़िया और सुनहरा बना सकते हैं। Let's get started. Video अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो लाइक कर दीजिए और चैनल पे सब्सक्राइब रहिएगा, बिकॉज ऐसे वीडियो आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। चलिए जी, ये रहा हमारा टेलीग्राम चैनल। इस टेलीग्राम चैनल पे आपको बहुत सारे फ्री के कंटेंट मिलेंगे, बहुत सारे पीडीएफ मिलेंगे और रेगुलरली अपडेट मिलेगा कि हम अब क्या करने वाले हैं, क्या नया आपके लिए लेकर। तो आप इस टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ज़्यादा फायदा होगा। चलिए जी, तो शुरू करते हैं। कौन से Olympiad एग्जामिनेशंस आपको देने चाहिए? कोई any guess from your side? आप लोगों को कुछ कहना है, कुछ सजेस्ट करना है, कोई नाम आपके ध्यान में है, कौन कौन से Olympiad आप जानते हैं जिनको आपको देना चाहिए, कुछ बता सकते हो तो बताओ। Sir, I don't give JEE with class twelfth and I want to take a drop for JEE 2024. So I be eligible for JEE 2024? I don't give JEE with class 12. हाँ, you are eligible, why not? Eligible हो। चलिए जी, बच्चे बता रहे हैं IOQM, फिर बच्चे बता रहे हैं IMO, फिर बच्चे बता रहे हैं, अ, NSO, National Science Olympiad, फिर बच्चे बता रहे हैं और क्या बता रहे हैं, बेटसैट, बेटसैट Olympiad नहीं बेटा, कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन। NTSE बता रहे हैं, ठीक है, NTSE, और, आ, फिर IOQJS, ओके, IOQJS, ठीक, और, और, और कुछ नहीं, ठीक है। बच्चे इतने सारे एग्जामिनेशंस का नाम बता दिए। KVPY, KYV, केंद्रीय विद्यालय नहीं, KYV कुछ नया है क्या? इनमो, मतलब वही आई, IOQM का नेक्स्ट लेवल है, आ, इनमो है, फिर IMO है, वो है। NSO, NSO लिख दिया। NSE, National Science Olympiad, हाँ ठीक है, NSE भी है एक, आ, ठीक है। प्री आरएमओ, प्री आरएमओ मतलब वही IOQM है, अब तो हट गया है। तो चलिए, मोटा मोटी तो आपने बहुत सारे Olympiad के नाम बता दिए, अब इन सब के बारे में बता देता हूँ जल्दी जल्दी। चलो भाई, तो बेनिफिट क्या है Olympiad देने का? सबसे पहले सॉलिड फाउंडेशन बनता है आईआईटी के लिए, आईआईटी हो चाहे नीट दे रहे हो उसके लिए भी। Early exposure to learning and competition, ठीक है, तो ये बात बहुत सही है कि जब आप Olympiad बनाते हैं ना तो आपको एक्चुअल में कंपटीशन क्या है, लर्निंग कैसे होती है, इसका बहुत अर्ली एक्सपोजर मिल जाता है। अंडरस्टैंडिंग कॉन्सेप्ट एंड देयर एप्लीकेशन बहुत डेप्थ में, तो डेप्थ का बहुत फायदा होता है बिकॉज आप एक नए लेवल से चीज़ों को देखना शुरू करते हैं, और ये सबसे अच्छी बात है। कॉम्पिटिटिव एनालिसिस मिलता है बिकॉज जब आप ऐसे कॉम्पिटिशन देखते देते हैं तब आपको समझ में आता है कि अच्छा देश दुनिया में कितने लोग हैं, कैसे कैसे पढ़ रहे हैं, कैसे सोच रहे हैं, ये आपको पता चलता है।
अवार्ड्स और रिकॉग्निशन अनडाउटेडली ये मिलता है, बहुत सारे लोग तो भाई इससे बहुत ही अनछुए रहते हैं, तो ये आपको मिलता है, तो इससे आपका अलग ही लेवल पे कॉन्फिडेंस बनता है। And then open doors to deemed universities, बहुत सारे ऐसे कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ होती हैं जो olympiad के मार्क्स पे सिर्फ एडमिशन ले लेती हैं। उसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल है आईएसआई। अगर आप इनमो क्वालिफाइड हो, आप IMO के लिए बैठे हुए हो, तो आपको आईएसआई से डायरेक्ट कॉल लेटर्स आते हैं इंटरव्यू के लिए। तो और आईएसआई अपने आप में बहुत ही बड़ा बढ़िया प्रीमियर इंस्टीट्यूट है पढ़ाई का, मैथमेटिक्स के लवर्स के लिए बहुत बढ़िया पैकेजेस जाते हैं वहाँ। तो ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे olympiad वाले बच्चों को डायरेक्ट एंट्री है। स्कॉलरशिप वो तो मिलती ही मिलती है, या तो फिक्स्ड स्कॉलरशिप एक बार मिल जाए या तो महीने महीने मिले, कुछ तो कुछ तो मिलता है, ये बात पक्की है कि अगर आप अचीव कर लेते हैं तो आपको पैसे मिलेंगे, पक्की बात है। चलिए जी, अब तो क्या क्या है, तो अलग अलग संगठन है जो olympiad कंडक्ट कराते हैं। जैसे उसमें से एक बहुत ही फेमस संगठन है जो मेजोरिटी ऑफ द स्कूल्स में है अवेलेबल, वो है साइंस olympiad फाउंडेशन SOF। इसके तहत दो टाइप के एग्जामिनेशंस होते हैं, एक होता है NSO जो बच्चा बता रहे हैं नेशनल साइंस olympiad, और एक होता है IMO international mathematical olympiad. अब ध्यान दीजिएगा, ये IMO और एक और इंटरनेशनल होता है वो वो दोनों अलग है। जैसे ये IMO तो होता है SOF के द्वारा कंडक्ट किया हुआ, और एक और जो होता है जो बच्चे यहाँ पे बोल रहे हैं उस वो ioqm एग्जामिनेशन होता है, उसके बाद इनमो होता है, और इनमो के बाद इनमो के बाद फिर होता है IMO। तो ये IMO और ये IMO दोनों अलग अलग है। This is a government led scholarship exam, this is a private body led scholarship exam. तो साइंस olympiad फाउंडेशन बहुत ही इजीली अवेलेबल हो जाता है कोई भी स्कूल में। तो अगर आपके स्कूल में, मतलब आपके स्कूल में भी होगा, मोस्ट प्रोबेबली होगा, तो आप भी जाके एक बार देखिए, समझिए, अगर है तो आप इसको olympiad को भर दीजिए। फिर C R E S T CREST olympiad, online olympiad examinations होते हैं, इसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। यूनिकस Olympiads होते हैं, ये समर एंड olympiad एग्जामिनेशंस हैं, समर वेकेशन समर कैंप्स के आसपास का होता है। ये एसेट एजुकेशन इनिशिएटिव्स के हैं। फिर होमी भाभा, अब ये होमी भाभा अगेन गवर्नमेंट का है, तो देखो ये बहुत कॉमन है और ये बहुत रेप्यूटेड है, ये बहुत, क्योंकि Homi Bhabha atomic research centre जो है ना, ये कुछ Olympiads कंडक्ट कराता है जिसका नाम है, जैसे उसमें से कुछ एक है N S E J S, national science education, नहीं एन एस ई जे एस, हाँ, in junior sciences, national science examination in junior sciences. तो ये olympiad है, बहुत ही खतरनाक लेवल का olympiad होता है। फिर इसी का एक olympiad होता है N S E, national science examination. तो ऐसे ऐसे olympiad जो होते हैं ना बहुत ही हाई लेवल के, वो Homi Bhabha atomic research centre कराता है। ये ioqm भी यही कराता है। तो Homi Bhabha atomic research centre जो है वो गवर्नमेंट ऑफ India का डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के द्वारा संचालित किया जाता है और यहाँ के olympiad एग्जामिनेशन अलग ही लेवल पे मचाते हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद फिर कुछ और भी हैं, जैसे इंडियन टैलेंट olympiad है, हमिंग बर्ड एजुकेशन है, ये काफ़ी अच्छे Olympiads कराता है। फिर एडू हील फाउंडेशन है, silver zone foundation, unified council. Unified council से भी बहुत सारे स्कूल्स में olympiad होते हैं, जैसे N S T S C, N S T S C, हाँ ऐसा कुछ करके होता है शायद, पूरा नाम तो मेरे को ध्यान नहीं है, बट यूनिफाइड काउंसिल से भी होता है। ठीक है, समझ गए सारे, ये बॉडीज समझ में आ गई। अब बात करते हैं कि Olympiads कौन कौन से होते हैं, तो Olympiad एग्जामिनेशंस कौन कौन से टाइप के हैं। तो देखो यार, पहला वाला Olympiad जो है conducted by ITO, Indian talent Olympiad, ये एक से लेके दसवीं वाले बच्चों के लिए होता है सिर्फ। उसके बाद देखा जाए तो इंटरना और ये ITO क्या क्या कंडक्ट कराता है, तो international science olympiad, math, English, general knowledge, computer olympiad, international drawing competition, essay और सोशल स्टडीज का Olympiad. तो ये मोटा मोटी सारे कराते हैं, ये सारे प्राइवेट बॉडीज वाले हैं। तो अगर आपके स्कूल में हो तो आप यहाँ पे जाके एनरोल कर सकते हो। मूविंग फॉरवर्ड, SOF जैसा मैंने बताया मोस्ट ऑफ द स्कूल में होता है, ये इलेवन वन से लेकर ट्वेल्थ तक के सारे बच्चों के लिए होता है। ये भी प्राइवेट बॉडी है, बट इनमें भी सारे इस टाइप के Olympiad होते हैं, जैसे साइंस का होगा, साइबर का Olympiad होगा, मैथमेटिक्स होगा, इंग्लिश होगा, कंपनी सेक्रेटरी Olympiad, ये आपके काम का नहीं है, and then general knowledge olympiad. तो ऐसे सारे Olympiads होते हैं। मूविंग फॉरवर्ड, अब ध्यान से देखो जरा, NSO, IMO और national level science talent search examination, ये सारे प्राइवेट, जैसे ये वाला जो होता है ये यूनिफाइड काउंसिल, यूनिफाइड काउंसिल जो है ये इसको कंडक्ट कराता है काउंसिल, और ये वाला जो एग्जामिनेशन है दोनों ये SOF कंडक्ट कराता है। ये तीन Olympiad एग्जामिनेशन का नाम मैंने इसलिए लिखा बिकॉज ये रेडिली बहुत ही आसानी से कोई भी स्कूल में अवेलेबल हो जाते हैं, तो आपको देना चाहिए, आपका दिमाग खुलेगा। ठीक, अब आ, क्या मिलता है इसमें प्राइस या फायदा, तो NSO is open to the students of एक से लेकर बारह, रजिस्ट्रेशन फीस सिर्फ एक सौ पच्चीस है, आ, शायद दस हज़ार रुपये के आसपास का कुछ कैश प्राइज, रिवॉर्ड प्राइज देते हैं इसमें आने पे, मतलब अच्छे रैंक आने पे। अब कितने आने पे क्या आने पे रहता है उसका पूरा डिटेल ब्रोशर पढ़ना होगा, तो या तो इनके वेबसाइट पे चले जाओ NSO लिख के, या साइंस Olympiad फाउंडेशन लिख के, इनका वेबसाइट दिख जाएगा, और नहीं तो स्कूल से संपर्क कर लीजिए। <clears throat> इनमें दो टाइप के लेवल होते हैं SOF में, लेवल वन और level two. Level one level level one पार करने के बाद फिर आपको लेवल टू पे जाना पड़ता है और तब आपको प्राइज मनी मिलती है। लेवल वन में होता क्या है, तीन सेक्शन में क्वेश्चंस बटे रहते हैं, L R logical reasoning, science और अचीवर सेक्शन। अचीवर सेक्शन में क्वेश्चन टफ होते हैं, ये दोनों में आसान होते हैं। ठीक, लेवल टू में फिर हाँ इलेवन ट्वेल्थ में क्या होता है, जो इलेवन ट्वेल्थ वाला बच्चा है उसके लिए फिजिक्स केमिस्ट्री होता है सेक्शन वन में, सेक्शन टू में अचीवर सेक्शन होता है और थ्री में मैथमेटिक्स या बायोलॉजी कोई भी जो आपका सब्जेक्ट है। क्लियर, तो ये हो गया इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए science olympiad foundation. Moving forward, students from one to twelve, कोई मार्क्स क्राइटेरिया नहीं है इसमें, कट ऑफ होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि दस परसेंट नंबर या पचास परसेंट नंबर लाने हैं तभी आके आपको स्कॉलरशिप मिलेगा, नहीं, इसमें ऐसा है टॉप टेन को मिल जाएगा, टॉप ट्वेंटी को मिल जाएगा, इस टाइप से। तो ये मार्क्स क्राइटेरिया नहीं रखते। Science is required, obviously science वाले बच्चों के लिए है। Number of attempt students can only apply for the NSO test once in each academic year. तो आप जिस भी जब भी जिस क्लास में हो उस क्लास में सिर्फ एक बार दे सकते हो। ठीक, आगे बढ़ते हैं, लेवल टू, लेवल वन पार कर लोगे तो इनका दूसरा लेवल एग्जामिनेशन होता है। इसमें top five percent of students of each class who took the level one test are qualified to take level two exam. तो अगर मान लो क्लास में तुम्हारे सौ बच्चा है तो सौ में से हर क्लास में से पांच बच्चा चुना जाएगा, ऐसा है।
तो टॉप फाइव परसेंट बच्चों को चुनते हैं जिनको लेवल टू दिलवाते हैं। Top twenty five scorers each zone who took level one are qualified to take the level two exam. और अगर मान लो कहीं पे ऐसा फाइव परसेंट वाला रूल नहीं लग रहा है तो फिर टॉप ट्वेंटी फाइव स्कोरर्स उस जोन के उनको ले लेते हैं। देखो पैटर्न कैसे होगा लेवल टू का, तो ऑब्जेक्टिव होगा साठ मिनट का होगा, मोड ऑफ एग्जामिनेशन ऑफलाइन होगा, इंग्लिश लैंग्वेज सिक्सटी मिनट्स और नंबर ऑफ क्वेश्चंस फिफ्टी। तो साठ क्वेश्चन साठ नंबर, ऐसा ही पेपर होता है। सॉरी पचास क्वेश्चन साठ नंबर साठ मिनट में, ठीक है, इस टाइप से होता है। और इसमें जो अचीवर सेक्शन होता है वहाँ पे दो दो नंबर के सवाल होते हैं। चलिए जी, अब इसके बाद तो marking scheme class third and eleven twelfth, physics chemistry में देखो, फिजिक्स केमिस्ट्री में मिला के पच्चीस सवाल, अचीवर सेक्शन में पाँच सवाल और मैथमेटिक्स में बीस सवाल, तो ऐसा रहता है। तो पच्चीस पाँच अचीवर हो गए, बीस आपके मैथमेटिक्स हो गए, टोटल पचास सवाल। अचीवर सेक्शन के सवाल का तीन नंबर और बाकी सारे के सवालों का एक एक नंबर। क्लियर है? क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद अगेन वैसे ही जैसे NSO होता है वैसे ही IMO भी है। एक सौ पच्चीस रुपये इसमें भी फीस लगता है, वही सारे सेम चीज़ें हैं, लेवल वन लेवल टू रहता है, नो मार्क्स क्राइटेरिया, सब कुछ सेम है। सारे टॉप फाइव परसेंट को लेंगे, टॉप ट्वेंटी फाइव को लेंगे, एवरीथिंग is same, methodology सब कुछ सेम है, बस वो मैथमेटिक्स का है, बाकी साइंस का है, ठीक है। चलिए जी, अब आगे बढ़ते हैं। एनएसटीएसई, ये यूनिफाइड काउंसिल कंडक्ट कराता है, ये भी प्राइवेट बॉडी है। यहाँ पे तीन सौ रुपये लेते हैं ये लोग अलग, अगर अपने से रजिस्ट्रेशन करते हो तो। स्कूल के थ्रू जाओगे तो डेढ़ सौ रुपये लेंगे, तो स्कूल के थ्रू जाने में फ़ायदा है, लेकिन कई बार अगर स्कूल आपका नहीं पार्टिसिपेट कर रहा है तो आप इनके वेबसाइट पे जाके रजिस्टर कर सकते हैं, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। होता क्या है, ग्यारहवीं बारहवीं में पीसीएम या पीसीबी वाले बच्चों के लिए होता है। पीसीएमबी कोई लिया हुआ है तो वैसा कोई एग्जाम नहीं होता है। No marks criteria again same चीज़। आगे बढ़ते हैं। ऑफलाइन होता है एक घंटे का, हर साल में एक बार होता है, ठीक है। पेपर एक घंटे का है। मैथ्स में पच्चीस, केमिस्ट्री पंद्रह, फिजिक्स पंद्रह और critical thinking जो हायर लेवल के अचीवर क्वेश्चंस होते हैं, टफ क्वेश्चन, वो पाँच होंगे। कुल मिला के साठ क्वेश्चंस होंगे, साठ क्वेश्चन साठ मिनट, साठ सेट, समझ गए। चलिए जी, इलेवन ट्वेल्थ, अच्छा ये किसका था? हाँ ये पीसीएम का था, पीसीबी वाले को अपने को देखना नहीं है। नो नेगेटिव मार्किंग, ये सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इसमें, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। चलिए दैट्स इट। <clears throat> तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन, ये कंटेंट आपके यूज़ में आया होगा। अगर ऐसा है तो नीचे कमेंट लिख के बताइएगा ज़रूर, और कुछ अगर मैंने छोड़ दिया होगा तो वो भी बताइएगा, मैं कमेंट पढ़ के उसको अगले सेशन में इम्प्रोवाइज़ करने की कोशिश। बस इसी के साथ अलविदा कहते हैं, मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। Okay, bye bye.